सीरियल दुर्गा में आया दिल्चस्प मोड जहां बचपन में अनुराग ने जिस विश्ट्री पर दुर्गा का नाम लिखा था आज उसी विश्ट्री के पास दुर्गा आती है और अनुराग का नाम पेड़ पर लिखती है दुर्गा इस पल में बेहद मगन हो जाती है लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब वही अनुराग भी पहुँचते हैं फिर क्या होता है ये आप खुद देखिए जी हाँ यहाँ अनुराग और दुर्गा के बीच एक प्यारा मोमेंट दिखा जहाँ अनुराग दुर्गा को बताते हैं कि वह अब पढ़ाई के लिए बाहर जाने वाले हैं यह सुनकर दुर्गा चौंप जाती है कर दुर्गा यहाँ अनुर्ग जा जाने जाो हाँ झाले हैं दोनों के बीच दिखा क्यूट मोमेंट जिसके बाद कहानी में आता है एक और ट्विस्ट जब अनुराग दुर्गा को एक रिंग देते हैं और फिर दोनों वहाँ से निकल जाते हैं वही रास्ते में दुर्गा अनुराग की दी हुई रिंग को हाथ में लेकर सोचने लगती है मैं आया हुआ था घर पे और अब मैं वापस जा रहा हूं हो स्वाज्ट अपनी पढ़ाई के लिए सो मैं इनके पास आया हूं इनको फाइनली गुडबाई बोलने के लिए और यहां पर हमारे विश्ट्री के पास खड़ी हुई थी किया करनी थी आप इनसे जाने यह जानना है क्या करनी अच्छा तो मैं मैंने भच्पन में इनसे एक वादा कीया था कि जब मैं बड़ी हो जाऊगी तो उस पेड़ पर अपने साथ उनका भी नाम लिखूंगी तो बस वही वादा को का पूरा करपशने मैं यहाँ पर आई और मैंने अपने नाम के साथ कुवर्सा का भी नाम नखा अब यह मेरे नाम को स्पेल कर सकती है विजपड में नहीं आथा वेल आई डाउट की बड़ी हुई है कि नहीं बैठा अपने प्यार की निशानी दे रहा हूं मैंने तोफा दो यह नहीं है तोफा यह तो यह तो यह नहीं है मतलब इससों बड़े दमांडिंग शीये इतना एक्स्पेंसिव यह त्क पता है होगा तो मैंने साइब ही नहीं है यह तो मैंने अपना रिंग दिया एने as a token of love, as a gift जो कि मुझे एक रात पहले देना था और मुझे खराब भी लग रहा है कि उस दिन मैं नहीं दे पाया सो finally मरता क्या ना करता जो हाथ में था वो निकाल के दे दिया मैं वेल अब सीरियल में आए इस ट्विष्ट के बाद कहानी में कौन सा नया मोड आएगा यह देखना दिल्चस्प होगा झाल